नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर महीने की तरह सितंबर के महीने में मीन राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है, क्या अनुकूल क्या प्रतिकूल इस समय पर हो सकता है, तो उसकी जानकारियां हम आपको देने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए, मीन राशि वालों के लिए सबसे पहली बात तो यह है, शनि की साढ़े साती चल रही है, उनको हनुमान जी की आराधना, शनि की आराधना, शनि का दान, शनि के मंत्र जाप उनको छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि साढ़े साती साढ़े सात वर्ष तक चलती है, इसलिए उसका ताप, उसका प्रभाव कम हो सके तो उसका इंतजाम हमें रखना चाहिए। राहु लगन में है, मानसिक स्थिति ठीक नहीं रहेगी, इसके अंदर क्रोध ये आपको ज्यादा होगा। कई बार आप अपनी वाणी और क्रोध के कारण से कई बनते हुए कार्य आप बिगाड़ लेंगे, तो इसका जो है आपको ध्यान रखना होगा। वैवाहिक जीवन के अंदर भी जो है इसके अंदर कहीं कोई विषम परिस्थितियां पैदा हो सकती हैं। पढ़ने वाले भी आलस्य को त्याग दें, अन्यथा समय आपका बेकार चला जाएगा। तो ये जानकारी मैंने आपको दी। बृहस्पति आपके बहुत बढ़िया हैं। बृहस्पति तीसरे स्थान के अंदर यश प्रतिष्ठा मान सब कुछ देने वाले हैं, नए मित्र बनाने वाले हैं, नया संबंध जोड़ने वाले हैं, चाहे वो संबंध मित्रों का है, पार्टनरों का है या फिर वैवाहिक संबंध है, वो आपके अच्छे होंगे, भाग्य की वृद्धि होगी, लाभ के रास्ते खुलेंगे। अब मैं आपको दैनिक राशिफल सुनाना चाहता हूं। जो सबसे पहली तारीख है, ये सबसे पहली तारीख ये आपके लिए बढ़िया है। अगर इस समय पर कोई आपका इंटरव्यू है या कोई एग्जाम है तो उसमें आप सफल होंगे। लेकिन दो तीन तारीख अपनी वाणी और व्यवहार को सुधार के रखिएगा, वरना किसी के साथ विवाद हो सकता है। चार पाँच छह तारीख ये आपके लिए सुंदर सुखद है, चाहे आप व्यापारी हैं या गृहस्थी हैं, दोनों के लिए जो है ये ठीक रहेगा। लेकिन सात आठ तारीख आपके स्वास्थ्य के लिए नरम है, इसलिए इस समय पर ध्यान रखें, शरीर का ध्यान रखें, दूर की यात्रा को त्याग दें। नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह तारीख ये सात दिन कंटिन्यू आपके लिए बढ़िया है। इसमें भाग्य वृद्धि, पद वृद्धि, राज्य से लाभ, राज्य नेताओं से, राज्याधिकारियों से लाभ, पिता से लाभ और अन्य रास्तों से भी लाभ के रास्ते आपके खुलेंगे। लेकिन सोलह सत्रह तारीख में ध्यान रखिएगा, किसी का के साथ में देन लेन या इन्वेस्टमेंट ना करें। अठारह उन्नीस बीस इक्कीस और बाईस तेईस तारीख ये छह दिन पुनः आपके लिए बहुत बढ़िया है। इसके अंदर कोई भी रुके हुए कार्य हैं उनको पूर्ण कर लें और तत्परता के साथ कर लें, क्योंकि समय बार बार जो है एक जैसा नहीं रहता।
और 24, 25, 26 तारीख में कुछ चिंताएं आपको व्याप सकती हैं, उसके लिए शिव की आराधना करके और चीनी और दूध का दान करके इस समय को निकालिएगा। 27, 28 तारीख पढ़ने वालों के लिए वरदान साबित होंगी, इंटरव्यू वालों के लिए वरदान साबित होंगी। और इसके अलावा 29, 30 तारीख में आपको अपनी वाणी और व्यवहार को जो है मधुर रखना होगा, अन्यथा किसी के साथ कोई विवाद हो सकता है। ये जानकारियां हमने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके एक बात का ध्यान रखिएगा, जो हम आपके सामने आते हैं तो ऐसे ही नहीं आ जाते। हमारा बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होता है और उसके कारण से कार्यालय भी हमारे होते हैं, वर्कर भी हमारे होते हैं, स्टाफ भी होता है, तो कार्यालय की सेवा जो है देना जरूरी होता है, तब ही हम आपकी कुछ सेवा कर सकते हैं। नमस्कार।